आज हिमाचल प्रदेश में करोनो वैरेस की स्थिति इतना अच्छी नहीं है पिछले दिन तीन केसस पॉजटिव हुए हैं इनमें से दो केसस हमीरपूर डिस्टिक्ट में हमीरपूर टौन में तता नदवन में हुआ रहें और एक केस जो है तलेल जो कॉरंटाइन सेंटर बटियाट सब्डिविजन में है वहां पे पाया गया है और जो दो केसस हमीरपूर में डिस्टिक्ट में हुआ है ये दोनों केसस में जो विक्टिम्स है वे हमाजल से बाहर नहीं गये हैं इनके कहने में के मताबित वे अपने गर पर ही रहे हैं इसलिए ये कम्यूनिटी स्ट्रिटिंग कैसे हुआ ये हम स्टिडिया एनालिसिस करके इस वक्त पता लगा रहे हैं और जो विक्ति तलेल में पॉजिटिव पाया गया ये पहले जो हटली बेरियर में पुलिस के साथ उलचते रहे दो साथी आउरते ये देरा बसी से पंजाब से आयते और पुलिस के साथ बत्तमी जी की और इनको सिमूता पुलिस चोगी ले जाके वहाँ पे FIR दर्ज की और अब हमें शिमूता चोगी और जो हटली बेरियर के तमाम स्टाफ को कॉरंटाइम में वेजना पड़ा और नया स्टाफ लगाना पड़ा और मेरा अनुरोध है इस तरह पुलिस को गाली गलोच करना अबद्र वेभार करना और पुलिस को चक्मा देखके अपने गर पहुंचना और अपने आपको हीरो समझना और ये समाज के लिए घातक साबित को सकता है इस वक्त हिमाचल प्रदेश में 21 प्रवनवाइरस पॉजिटिव केस जो है अस्पताल में उभचारा दीन है और कुल मिला के 38 केस हुए हमें बहुती ज़्यादा सतरक रहने की आश्यकता है मैं गाउं के प्रदानन से भी अनुरद करता हूँ कि वे गाउं में कोई भी विक्ति बाहर से आता है तो उसके बारे में तुरंत पुलिस को सूचना करें और उनको कॉरंटाइम में रखा जाएगा कॉरंटाइम कोई बहुत बड़ा सजा नहीं है और सिर्फ गरपर ही रहना है और हम सब इस वक्त कॉरंटाइन ही अबजरू कर रहे हैं सब गरपर ही रहते हैं इसलिए बाते चिपाने से समस्या बढ़ सकती है और इस वक्त जो गैडलाइन्स दिया गया लॉकडाउन के कोवीड फंट से सैनिटाइजर्स करिजने के लिए पी-पी किट के लिए हैंड ग्लाउस के लिए मास्क के लिए तता पुलिस तता होंगार्ड के रिफ्रेश्मेंट के लिए इसके लिए मैं मान्या मुक्यमंत्री महदय को धन्यवाद करना चाहता हूं मान्या मुक्यमंत्र प्राइम में कड़े अन्या हेल्थ वरकर्स से भी उन्होंने बात की पुलिस विबा का मनोवल बढ़ानी के लिए भी मैं मानने मुकी मंत्री मौधरे को दन्यवात करना चालता हूँ और हमारे नौलिज में एक बात आई है कि जो हिमाचल बाउन दिली और चेंडिगर से वापस लाने के लिए ट्रांसपोर्ट एरेंज करने के बारे में लिंक्स बेजा जा रहा है ये सही नहीं है ओफिशिल इंफरमेशन आपको ओफिशिल चैनल में ही मिलेगा इस तरह का लिं है और गूगल ने कोई 18 मिलियन जो कोविड-19 के समयंदित फेक नियूस जो है के बारे में जो मेसेजर्स को इन्होंने डिलीट किया है और डोमेस्टिक वाइलेंस का जो केसस है इस वक्त थोड़ा बढ़ रहा है और मेरा अनुरौध है आपके मन में टेंशन है नौकरी को जाने का या सैलरी नहीं मिलने का लेकिन वो गुसा जो है अपना गरवालों के ओपर ना दिखाएए और सायम बरतने के अवश्कता है सैनिटाइजर्स को जब यूज करते वक्त आप आग से दूर रहिए क्यूंकि इसमें 60% से ज्यादा अलकोहॉल है अगर आप चूला का न जा रहा है आइंदा हमें इस तरह की बाते अगर नोटीस में आया हमने कंसर्ण हेड अफ दे डिपार्टमेंट को डिपार्टमेंटल एक्शन के लिए चिट्टी लिखेंगे और साथ में जो अथौरिटी पासस इश्यू करते हैं उनसे भी अनुरौद करेंगे कि इन लोग नामत्री महदैजी ने देश से अनुरोद किया है कि गरीबों को मदद करें और साथ में जो एम्प्लॉयर से वो अपने एम्प्लॉईस को नौकरी से ना निकालें मैं कहिना चाहता हूँ कि ये सभी धर्म का मिशेज भी यही है गुरु नानक जी ने जो गुरु ग्रंद साइब में लिखा है कि जो कमा के खाता है और कमाई की तोड़ा हिस्सा बंढता है वो नानक वो सही रास्ता जानता है और इसी तरह गौतम बुद्ध ने भी कहा है कि बी काइंड टू और लिविंग बींग्स इस होलिनेस दलाय लामा जी ने भी कहा है मेरा रिलिजिन बहुत ही सिंपल है आप दिल और दिमाग को मंदिर बनाओं और बी काइंड टू अधर्स तो इतना सिंपल बातों में उन्ह ने कहा है बगवान साही बाबा ने भी कहा है कि help ever hurt never प्रॉफेट मामद ने कहा है कि जो अल्ला लौस दोसु गिव चारिटी विदाव डिस्क्लोसिंग देर अइडिनिटी प्रॉफेट मामद ने ये भी कहा है कि God लौस दोसु लौस इस क्रियेशन तो हम सब को इन बातों क को समझना चाहिए जो मैं एक इंसिडेंट बताना चाहता हूं कल एक तिबती मेरे को फोन किया और उन्होंने कहा है कि पुलिस विभाग को वो कुछ सैनिटाइजर मास्क देरा डोनेट करना चाहते हैं और मैंने कहा मैं गाड़ी बेज दूंगा मैंने गाड़ी बेजी तो गाड़ी बरके उन्होंने मास्क और हैंड ग्लाउस सैनिटाइजर और जूस और पानी का बोटल बरके बेजा है यह विर्ती ने अपना नाम पता तक नहीं बताया कार्ड तक नहीं दिया और मुझे पता भी नहीं है कि यह काउन है इस तरह के लोग जो है बहुत सारे हमें म मैंने पहले भी कहा था when you help others you help yourself मैं दो example देना चाहता हूं डॉक्टर देवी शेटी जो जिन्होंने नारायन और दयायालया बेंगलोर ने स्तापित किया और जब स्तापना करते वक्त उनका इरादा था कि free heart surgeries गरीब लोगों के लिए करना है इसलिए उनका hospital successful हुआ अमीर ल और इसके साथ साथ बहुत सारे आइसे hospital भी है जो बिना मतलब का एंजियोप्लास्टी या बाइपास सर्जरी इवन डेथ के बाद जो life supporting system में लोगों को रखते हैं पैसा कमाने के लिए आइसे hospital थोड़ा ही दिन के बाद बंद भी हुए हैं डॉक्टर जी वेंकर स्वामी जो मदुराई में जो रिटायर्ड आर्मी के अप्तॉलमलजिस्ट थे आंक कर डॉक्टर थे जब वो गर आये उन्होंने देखा बहुत सारा जो cataract blindness है मदुराई में अपना गर को उन्होंने hospital convert किया 11 bedded hospital और cataract निकालना शुरू कर दिया और खाना भी किलाना शुरू कर और बाद में intravocular lenses आये एक IOL जो है उसका दान 200 डॉलर था और डॉक्टर वेंगर स्वामी के पास पैसा नहीं था ना गरिबों के पास उन्होंने हमदर्दी दिखाते हुए मदुराई में ही IOLs manufacture करना शुरू कर दिया और वो पांच डॉलर में produce कर सके दुनिया के बहुत स dollar का IOL खरीदना शुरू कर दिया और उनका गर्व कनवर्ट हो गया ये मैगनिफिशन्ट अरविंद नेतरालया बना और वे हजारों operations करने लगे और इंडिन इस्टोफ मैनेजमेंट नारायन दायलया तता अरविंद नेतरालया का example successful business model के तोर पर प्रस्तुत कर रहे हैं ले और इससे हमें सीखना चाहिए है कि when you help others finally you help yourself एक Bollywood के अभिनेतरी cancer treatment के लिए नियु यार्क गई और वहां का अस्पताल का एक pathologist doctor उसके पास आके बैटती थी और उसको motivate करती थी कि कि आपको cancer को fight कर सके और in the end वो cancer मुक्त हो गई और वो pathologist तोड़ा दीरे दीरे कम समाई उसके साथ बिताने लगी जब वो इंडिया वापस आने लगी तो उस pathologist से पूचा है कि मैं आपको जानती तक नहीं आपने इतना pain मेरे लिए आपके पास time नहीं था फिर भी आप मेरे साथ बैटके मुझे motivate करते रहे इसका क्या मंस जाके किसी और को इसी तरह मदद कर सकोगे तो दुनिया एक दूसरे का मदद से ही चल रहा है और हमें समझना चाहिए कि यह एक सुनारा मौका है दूसरों को मदद करने के लिए एक बार स्वामी विवेका नंजी प्राइवे स्टेशन के पास बैटे थे वो दो दिन से उन् के पास आया और कहा है कि मैं बगवान राम चंदर दी का बगत हूँ आज मैं जब दुपार का नैप ले रहा था इतने में राम चंदर जी आये सोपन में और उन्हाने कहा मेरा बगत जो है दो दिन से खाना नहीं का रहा है फलना जगह पे बैटा है वहां जाके उसको खाना किलाओं और ये एक सची गटाना है और इसका मतलर जो है जो भूके रहते हैं जो जो लोग भूकों को किलाते हैं बगवान सब देखता है और हमारी जो Freedom Fighters ने और Lord Mahavir ने कहा है कि Live और Let Live जीओ और जीने दो ये हमारा एक fundamental जीओटी भी है मैं इतना ये अनुरोद करता हूँ प्रदानमंत्रिद के अनुरोद पर थता आज के हालाद देखते हुए हम इस कॉंसेट को थोड़ा बढ़ाए Live, Let Live and Help Live दन्यवाद जैगे